हलो इवरीवन वेलकम टू एसस कमेस्ट्री और आज हम एक नए टॉपिक के साथ इस वीडियो को लेकर के आये हैं तो जैसा कि आप लोग को दीख रहा होगा कि कौन सा टॉपिक है ये तो आपको पता चल रहा होगा लेकिन ये जो टॉपिक है ना वो बहुत जादे इंपोरें बेसिक रोल प्ले करता है पूरे केमेस्ट्री होल केमेस्ट्री को समझने के लिए ठीक है विकाज इस प्रियोडिसटी का मतलव ही होता है कि इलिमेंट्स का प्रोपरिटी को डिफाइन करना on the basis of periodic table ठीक है तो जो भी मेरा periodic table है जैसे मानलिया जाएux mandly periodic table, mostly periodic table, तो mentally periodic table तो पहले बना था लेकिन mostly उसके बाद बना था. तो उस mostly periodic table के basis पे ये elements के properties को define किया गया है, elements के properties को प्रोपर्टिज को बताया गया है कि वो periodic table में किस प्रिकार से elements का property भैरी करता है ठीक है और क्या-क्या nature उसका हो सकता है ठीक है तो यदि मान लियाज़ा element के properties के बारे में हम लोग अच्छे से study कर लेंगे अच्छे से understanding हो जाएगी तो उससे related जितने भी सारे compound है तो उससे related compound है तो उसके बारे में भी हम लोग अच्छे से क्या कर सकते है understanding कर सकते है ठीक है और वो different different जगह पे क्या हो जाएगा वो काम जाएगा और इसमें हम बताएंगे अभी इसके जस्ट वाद की इस videos में हम ये cover up करने वाले हैं कि आखिर ये periodicity में पढ़ना क्या-क्या है तो आज के video lectures में मेली रूप से cover होने वाला है कि हमको पढ़ना क्या-क्या है periodicity में कौन-कौन से topic आते हैं और इसमें से कौन-कौन से topic ज़्यादा important है कौन-कौन से topic मतलब की थोड़ा सा कम important भी है तो यहाँ पर हम उसके बाद जो discuss करने वाले हैं सारे properties को हम पढ़ेंगे उसका basic है कौन सा screening effect और effective nuclear charge screening effect को हम business रूप से यहाँ पर इस video में हम cover up करने वाले हैं और इसके बाद मतलब लगातार यह periodicity से related आप तक video पहुंसता रहेगा तो जो भी viewer नए जुड़े हैं आज इस video के माध्यम से तो वो subscribe जरूर कर ले और bell icon को on कर ले ताकि जो नए वीडियो का जो update है वो आप तक जल से जल पहुंच सके ठीक है तो let us start तो देखते हैं periodicity तो periodicity कई मायने में हम लोग के लिए बहुत ज़्यादा important होने वाला है तो वो periodicity का मतलब क्या होता है सबसे पहला उसको define करेंगे तो यह जो है ना periodicity अब जो है इसको हम लोग समझेंगे कि आखिर यह periodicity होता गया है ठीक है तो students देखेगा कि यहाँ पर आपको यह definitions पहले इसको आता है कि periodicity को define करते हैं ठीक है तो यहाँ पर लिखा हुआ है periodicity means that if element यहाँ पर आप कर सकते हैं क्या हो जाएगा periodicities होगा वो एक element इसको periodicity periodicity means that if elements मतलब periodicity मतलब कि यदी elements are arranged in an order यदी elements को arranged किया गया है किसी order में एक order में the properties of element तब इस properties properties of element जो होगा element का जो property होगा would repeat after some periods जो periods के बाद कुछ periods के बाद मतलब कुछ times के बाद वो repeat होनी चाहिए यहाँ पर periods का मतलब time not अमें यह periodic table वाला period यह periods के बाद repeat होनी चाहिए मतलब एक बार फिर से periodicity का मतलब है element को इस order में इस क्रम में सजाना ताकि उस element का जो properties है वो एक definite periods के बाद वो repeat हो सके यानि पूनह उसका क्या हो सके मतलब repeat का मतलब वो बार बार दोहराया जा सके ठीक है in periodic table after every eighth element अब इसके बाद यहां से जो है कता है in periodic table यानि आवर्थ सार्णी पेरियोडिक table में पर तीक आठमा element ठीक है यहां पर देखा हुआ है periodic table after every eighth element मतलब आठमा element की बाद the properties of first हाना element the properties of first it is known as क्या हो जाएगा periodicity मतलब कहता है कि इस प्रकार से element को arrange किया जाए एक order में ताकि उसका जो properties है एक definite periods के बाद वो repeat करें repeat होनी चाहिए और वो किसी periodic table में पर तीक आठमा element के बाद जो element आता है वो क्या होता है properties first के जैसा repeat करता है it is known as periodicity ठीक है यानि कहने का मतलब है कि आवर्थ सार्णी में elements को इस प्रकार से सजाया गया arrange किया गया कि आठमे element के जो बाद वाले आठमे element के जो बाद नौमे अस्थान पे जो element आते हैं उसका जो properties है वो first element के जैसा repeat करता है तो इसी को बोला गया periodicity ठीक है तो यह समझ में आया होगा उसके बाद ठीक है lithium है beryllium है boron है carbon है nitrogen है oxygen है neon है ठीक है तो यहाँ पर यह जो है यह 4-3 साथ होगा oxygen sorry carbon, boron, nitrogen boron, carbon, fluorine भी है ठीक है तो यह 8 element है अब इसके बाद जो होगा जिसे मान लिया जाए इसमें 8 element तो लिए अब इसके बाद जो है हम लोग 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 यह 8 element है और 8 element के बाद जो आएगा जैसे मान लिया 9th element जो आएगा वो sodium आएगा ठीक है तो sodium जब आएगा ना यह 9th पे आएगा तो इसका जो properties है वो इसके जैसा भी हैब करेगा ठीक है तो यह परतिएक 8 element के बाद इसका properties क्या हो रहा है repeat कर रहा है इसी तरीके से elements को arrange किया गया किसमे पिरियोडिक्टेवल में इसी को बोलते है periodicity तो आई हो यह definitions समझ में आया होगा examples आप देख सकते है ठीक है उसके बाद है next यदि मान लिए आगे चलते है example में अब कहता है periodicity होता गया है तो कौन-कौन से periodicity है तो इसमें देखेंगे सबसे first of all जो है वो है the screening effect और settling effect periodicity का पहला जो topic है वो हमारा है screening effect और settling effect ठीक है दूसरा जो topic है हमारा वो है effective nuclear charge ठीक है तो दूसरा topic effective nuclear charge है उसके बाद जो है हमारा atomic radius और atomic size radius जहिर सी बाद radius और size एक दूसरे से correlate करते हैं इसलिए दोनों को एक साथ रखा गया उसके बाद next जो है वो ionic radius और ionic size ठीक है उसके बाद जो है वो आपका ionization potential और क्या है ionization potential को ही बोलते है ionization enthalpy बोलते है और ionization enthalpy को ही ionization energy भी कहा जाता है यदि इसको shortcut में यदि देखेंगे तो कहता है ip, ie और ie इसको भी बोल सकते है ठीक है उसके बाद है आपका electro affinity ठीक है electro affinity ये क्या है electron gain करने की probability होती है उसी को electro affinity कहा जाता है detail इस पे आएंगे तो हम बताएंगे कि उसमें क्या होता है जो उसके बाद last जो है बहुत ज़्यादा important और हर जगा पर ये आपका application इसका होगा ठीक है electron negativity organic ले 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 ठीक है उससे related जितने भी सारे laws है वो use नहीं कर सकते है तो electronegativity लग almost जगह पे ये क्या होता है अपना role play करता है और इसको समझना ज़रो दिए तो इसमें देखेंगे कि ये कौन-कौन से जो है वो एक दूसरे से interrelated है तो यहाँ पर देखेगा सबसे पहला जो है वो आपको यहाँ पर लेके गया है ये सबसे पहला आते है screening effect पे तो screening effect ये एक base है ये सब को समझने के लिए ठीक है screening effect effective nuclear charge atomic radius ionic radius ionization potential electro affinity और electro negativity को समझने के लिए ये एक base को तयार किया गया ठीक है अब इसमें बताएंगे कि screening effect होता गया है ठीक है उसके बाद effective nuclear charge जो अपने आप में क्या है ये भी कह सकते हैं कि ये सब को ये जो remaining है ये atomic radius ionic radius ionic radius ionization potential electro affinity और electro negativity का ये क्या है बेसे यदि ये दो समझ में आ गया तो definitely ये जो चार पांच है न वो नीचे का वो easy way में समझ में आएगा कोई complication नहीं है और कहीं पर रटने की जरूरत नहीं है बस ये दोनों थोड़ा सा ज़्यादा carefully हमको क्या गरना है समझना है और बार बार इसको practice करते रहना ठीक है यदि प्रैक्टिस परपेक्ट रहा तो definitely ये आपका जो है पुरा periodicity और periodicity यदि आपका सही हो गया तो definitely इसका use जो होगा इसका benefit कहां दिखेगा bonding जब पढ़िएगा तब और bonding और periodic travel जिस बच्चे का strong है वो मेरे ख्याल से chemistry का कोई भी concept ऐसा नहीं है जहां पे वो समझ नहीं पाएगा ठीक है तो यहां पे आप लोग को ये करना पड़ेगा ठीक है नहीं भी है कोई दिकत नहीं है हम बता रहे हैं तो जिस प्रकार से जैसे जैसे हम बता रहे हैं बस follow करते जाएए easy way में chemistry के लिएर हो जाएगा ये इतना बिस ब्लीव रखिया अब है ठीक है तो ये होगे अब इसको जो है हम आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं आगे क्या है अब है second में ये जो है आपका the screening effect or salting effect तो students screening effect or salting effect हम हमेशा से बोलते आए हैं कि जब भी science पढ़िए तो एक चीज़ ध्यान दीजएगा कि जो मेरा heading होगा heading में क्या आ रहा है सबसे पहला जो main point है जो highlight line है heading है उसका मतलब क्या होता है यदि उसका मतलब आप समझाते हैं तो आधे से ज़्यादे concept को आप आपके mind में याद हो गया ठीक है तो समझना क्या है सब कुछ इसी पर depend करता है तो ये screening क्या है इसको हम समझाते हैं समझाने का परियास करेंगे तो ये जो screening का जो हम लोग नाम लेते हैं screening का मतलब होता है परत्तदार इसको थोड़ा हिंदी मिलेके चलते है तो layer, layer wise ठीक है यानि layer wise layer जो होता है उसको screening करते है ठीक है तो screening का मतलब होता है layer ठीक है layer layers ठीक है layers, बहुत सारे layers जब एक दूसरे पर क्या हो जाएंगे cover up हो जाएंगे तो वो screening हो जाएगा और यहां पर इसी का दूसरा नाम जो लिया है वो क्या लिया है silding effect sild कर देना sild मतलब नहीं कहते है sild pack मतलब बंद ठीक है तो बंद कर देना तो यह जो होता है वो क्या हो जाना close एक तरीके से कहता है या फिर इसको कहते है कि यह क्या कर देना block कर देना ठीक है blocking हो जाएगा यह हो जाएगा block कर देना ठीक है तो यह जो है इसका मतलब यदि आप समझ पा रहे है तो क्या है आपका काम असान हो गया अब इसका हम definition देखेंगे और इसका मतलब जो हम समझ रहे है और वो definitions में उसको क्या करेंगे, apply करेंगे, तो definition हमें easy way समझ में आगा, जब definition समझ में आगया, तो समझ यह आपका काम okay हो गया, अब देखिए इसका definition जो होता है, वो क्या है, in a multi electron atom, इसको भी हम थोड़ा सा देख लेते हैं, multi electron atom क्या करता है, multi electron atom होता है, ठीक है, तो यहाँ पर, in a multi electron atom, यानि वैसा atom, जिसमें electron एक से ज्यादा हो, multi electron बोल रहा है, not hydrogen, hydrogen यहाँ पर नहीं आएगा, hydrogen में आप देखते हैं, कि hydrogen में क्या होता है, एक electron होता है, तो यह multi electrons में नहीं आएगा, यह multi electrons नहीं होंगे, multi electron atom, hydrogen नहीं होगा, ठीक है, तो इसके अलावा, एक से ज्यादा जिसमें electron हो, the actual force of attraction between, क्या होजाएगा, exerted by the nucleus, यहाँ से समझीगा, the actual force of attraction, यानि वास्तवीक force of attraction between, क्या होजाएगा, exerted by the nucleus and the valence electron, यानि actual force of attraction कहां लगता है, तो nucleus और outermost electron के बीच, जिसको हम valence electron बोलता है, ठीक है, तो उसके बीच जो लगता है और वो किसके द्वारा लगता है, XTA exerted by nucleus, nucleus के द्वारा लगता है, ठीक है, due to presence of electron in inner cell, जिसके कारण, यह electron, due to presence of, क्या हो जाएगा, electron in inner cell, electron, inner cell में जो electron है, उसके कारण, is called a screening effect, salding effect, ठीक है, तो कहता है, यहाँ पर electron, जो है, force of attraction, affected by, यहाँ पर थोड़ा सा different हो गया है, कुछ missing है, in a multi electron, the actual force of attraction, affected by, यह affected हो जाएगा, affected by, क्या हो जाएगा, अब यह क्या हो जाएगा, attraction affected between, exerted by nucleus on the valence electron, due to, क्या हो जाएगा, presence of electron, मतलब कहने का यह है, कि definitions, मतलब, उसमें कुछ points missing है, तो देख लिजेगा, अब यहाँ पर एक चीज़ समझेगा, ठीक है, इसको आप लिख सकते हैं, ठीक है, कि जो, actual force of attraction, affectations of, कहता है, actual force of attractions, which exerted by, क्या हो जाएगा, nucleus and nucleus to, क्या होगा, balance electron, ठीक है, उसके बाद कहता है, affect हो जाएगा, उसी को बोलते है, shielding effect, ठीक है, तो यहाँ से आप लिख सकते हैं, कि, in a multi electrons, the actual force of attractions, between nucleus and valence electron, affected by, affected by, क्या होगा, due to, affected due to, presence of electron in inner cell, is called a screening effect, मतलब, एक atom है, atoms में, autormous cell होगे, nucleus होगा, ठीक है, और उसके बीच, जो force of attraction लग रहा है, वो force of attraction, कहीं न कहीं, affect हो रहा है, परभावित हो रहा है, ठीक, disturb हो रहा है, कि, इसके द्वारा, तो valence cell के अलावा, जो inner cell में, electron है, उसके द्वारा, उसी को बोला जाता है, shielding effect, जैसे, इसमें जो हम लोग देखते हैं, जैसे इसको देख पार है, तो यह क्या होजाएगा, shielding effect, अब इसको देखते हैं, यह figure को देखते हैं, अब यह figure को जब देखेंगे, तो इसमें क्या पता चलता है, इसको हम समझाते हैं, समझाने का परियास करेंगे, ठीक है तो यहाँ पर क्या है कि यह और्टरमोस्ट सेल है यह इसको इसको भैलन सेल भी बोलते है भैलन सेल भी बोलते है ठीक है अब यह भैलन सेल है और यह और्टरमोस्ट और्विट भी है तो इसमें जो इलेक्ट्रॉन है यह जो इलेक्ट्रॉन देख रहा है न यह भैलन से आपका इनरसेल है क्या है इनरसेल है निया सेल को लेक्टरौन है इसको रिपेल कर रहा है मतलब यह जो force of attraction है यह repulsion के द्वारा इसको क्या कर रहा है disturb रहा है तो इसी disturbance को कहा जाता है selling effect ठीक है मतलब nucleus और valence electron के बीच force of attraction exert हो रहा है जिसको यह inner cell वाला electron है वो repulsion के द्वारा क्या कर रहा है यह disturb कर रहा है affect कर रहा है तो उसी को बोलते हैं हम लोग screening effect या फिर हम लोग उसी को बोलते हैं क्या screening effect तो guys इसमें एक चीज़ और है जैसे हम एक example बताते हैं कि मान लिया जाए कहीं पे एक कोई cities है अब उसमें कोई celebrities आने वाला है यहाँ पिए celebrities आएगा अब दो दिन पहले announcement पुरे सहर में हो गया कि celebrities आने वाले हैं और बहुत popular celebrities हैं और वो आने वाले हैं तो उसमें से जो जितने भी सारे लोगों के पास जानकारियां होगी उसमें से कुछ लोग इतने ज़ादे excited होंगे कि आने से दो घंटा पहले जाके वहाँ पे बैठ जाएंगे अस्थान पे तो जहिर सी बात है कि वो क्या कहां रहेंगे कुछ लोग जो होंगे celebrities के आने के कुछी मिनट पहले वो आये होंगे तो उनके वो जहिर सी बात है थोड़ा पीछे चले जाएंगे कुछ जो है वो जस्ट उसी टाइम आये जिससे में celebrities आने वाला था तो वो भी पीछे चले जाएंगे और कोई एक ऐसा मतलब कुछ लोग ऐसे हैं जो किसी कारण बस रास्ते में अटक गए और पहुँचे आधा घंटा लेट तो वो जहिर सी बात है सबसे पीछे होंगे आगे जो है वो इतने सारे लोगों का क्या है भीड ठीक है भीड जमा है तो इसी के effect के कारण ये जो celebrities का नजर है वो यहां तक नहीं आपा रहा है तो इसी disturbance को बोला जाता है screening effect मतलब एक layer create कर दिया गया ये लोगों के बीच लोगों के द्वारा ताकि इसका जो नजर है ये last वाले बंदे पे नहीं पड़े तो ये हो जाता है screening effect और silding की क्यों बोलता है क्योंकि ये क्या किया इसके नजर ये celebrities के नजर को ये लोग क्या कर दिये ब्लॉक कर दिये ताकि यहां तक ना पहुँच पहे तो इसको बोलते हैं क्या आपका silding effect ठीक है तो ठीक electron वही है मतलब atom में भी वही process होता है ये बिचारा निकुलियस यहां पे एक celebrities के form में है और ये uttermost का electron है उसको क्या माल ले लेड से आने वाला और ये जो penetrate sail मतलब inner sail में जो electronics है ना उसको माल ने कि या तो time पे आया है या तो time के पहले आया होगा और जो सबसे नस्दीक रहेगा इसका मतलब वा time से पहले आया है और जैसे जैसे दूर जा रहे है, इसका मतलब वो क्या है रहा है, नजदीक आ हरा है, ठीक है, तो कहने का मतलब क्या है, कि time से मतलब जो आ रहा है, वो जैसे जैसे पीछे जाएगा, और बिचारा है यह late से आया, automost electron, तो इस पर जो है, इस nucleus का जो effect है, यानि positive charge nucleus होता है, और यह negative charge होता है तो दोनों के बीच क्या लगता है एक force of attraction लगता है तो यह force of attraction क्या हो जाता है कम जाता है और वो force of attraction कितना कमता है वो depend करता है कि इसके आगे यह outer sail में जो electron है उसके आगे कितना संख्या में electron है मतलब इस पर नज़र यह इस celebrities का किस पर depend करता है कैसे नज़र पड़े तो जितना ज़्यादा gathering होगा उतना कम नज़र पड़ेगा अब suppose करते हैं कि मान लियाजा है कि यहाँ पर जो है यह बीच वाले को हम हटा दे यह बीच वाले को अचानक यह हम हटा दे अब बताएए कि बीच में कुछ है नहीं न तो इस celebrities का जो नज़र है direct इस पर पड़ेगा मतलब बीच में कोई effect नहीं डाल रहा है कुछ नहीं है disturbance कुछ नहीं है तो यह direct इसका जो effect होगा वो इस पर पड़ेगा direct नज़र पड़ जाएगा ठीक है उसी प्रिकार से जब यह inner cell में electron नहीं अपना force of attraction को क्या करेगा build up करेगा ठीक है तो यह आपका screening effect है ठीक है तो समझ में आया होगा यदी नहीं तो आप देख सकते हैं दुबारा यह क्या है यह आपका निकुलियस है और यह और्टर मॉस्ट क्या है और्विट electron है अब निकुलियस और electron के बीच क्या लग रहा है और्टर मॉस्ट सेल के electron के बीच एक force of attraction लग रहा है लेकिन इस और्टर मॉस्ट के पहले एक electron यह क्या है सेल है जिसमें जो electron है ना वो उस बाले electron पे repulsion force को exert कर रहा है और वो repulsion force क्या कर रहा है इस attraction force को disturb कर रहा है उसी disturbance को बोला जाता है selling effect या screening effect ठीक है तो मेरे कहाल से यह definition समझ में आया होगा फिगर के द्वारा आप देख सकते हैं इसको ठीक है उसके बाद कहता है यहां पर the screening effect constant is represented by the symbol sigma ठीक है यह जो आप symbol देख रहा है ना sigma का यह जो है sigma का जो symbol है यहां पर यह यह इसी से रिप्रेजेंट होता है यह आपका sorry यह आपका जो है पूरा का पूरा screening effect sigma यानि sigma को लेकर चलते हैं है ना तो याद रखेगा कि screening effect को represent कैसे किया जाता है sigma के द्वारा ठीक है उसके बाद जो है आगे तो यह आपका second यह next point the magnitude of the of a screening effect depend upon the numbers of inner electron अब इसमें समझने वाली बात है हम तो पहले भी बता चुके हैं यदि आप समझ गए होंगे तो दुबारा देख लिजेगा यहां पर क्या कहा जा रहा ना कि यहां पर the magnitude of a screening effect a screening effect का जो magnitude है that means sigma का जो magnitude है वो depend करता है कि अंदर मतलब inner cell में कितना electron रहता है मतलब कहने का यह है कि यह तो outer cell हो गया ठीक है अब यह inner cell में कितना electron रहेगा उस पर depend करता है sigma यह screening effect का magnitude मतलब electron ज्यादा रहेगा तो इसका screening effect ज्यादा क्या होगा affected होगा ना मतलब वो ज्यादा अपना प्रभाब डाल पाएगा तो वो क्या हो जाएगा उसका magnitude ज्यादा तो magnitude Scraining Effect, A Scraining, A Scraining Effect जया है? वो गए है, डैरेक्टिती uzisme ne llegar to the numbers of electrons in क्या हो जाएगा inner cell, इनर से खी तरडिक है तो इसको आप लिख सकते हैं, तो जितना ज्याधा संख्या रहेगा और शेल के electron को छोड़ करके अंदर वाले सेल में जितना electron रहेगा उतना ही a screening effect का magnitude बढ़ेगा ठीक है तो चलिए उसके बाद next देखते हैं तो next क्या है अब देखेगा यह यहाँ पर दिया हुआ है a screening effect और sliding effect ठीक है यह directly proportional to numbers of inner electron मतलब autonomous electron को छोड़कर जो भी अंदर वाले electrons होंगे उसकी संख्याप के directly proportional मतलब directly proportional का मतलब क्या होता है कि यह बढ़ेगा तो यह भी बढ़ेगा और यह घंटेगा तो यह भी घंटेगा मतलब एक दूसरे का directly proportional ठीक है clear तो उसके बाद next अब जो है इसमें note कह रहे है नोट में क्या क सिग्मा ठीक है अब यहां से जो है इसको हम लोग देखेंगे कि simply the magnitude of यहां पर सिग्मा होने चाहिए सिग्मा यहां चला गया है थोड़ा सा सिग्मा इस डिटेर्मेंड वाइदव स्लैटर्स रूल यह स्लैटर्स रूल अब कहता है magnitude के बारे में भाहिया पढ़ लिए कि भ ज्यादा होगा अस्क्रिणिंग एफेक्ट उतना ज्यादा होगा तो अब हम लोग कहां पर आगे तो सिग्मा के magnitude निकालने निकालना होगा ठीक है तब तो पता चल पाएगा कि हाओ मेनी क्या हो जाएगा सिग्मा मगनिचूड ऑफ सिग्मा ठीक है तो जितना ज्यादा जिसके द्वारा कुछ rules regulation बनाये गए हैं कि आप इसको ऐसे कर सकते हो और calculative way में find out करके आपको बताना होगा कि यस lattice rule के द्वारा कि किस element में कितना screening effect है और जितना screening effect होगा जाहिर सी बात है ये nucleus और uttermost electron के बीच का attraction उतना बीख होगा अब इस पर बहुत सारा properties जो अभी हम बोलने नहीं जा रहे हैं लेकिन जैसे जैसे ये आपका ये चलेगा periodicity आगे बढ़ेगा आपको ये समझ में आने लगेगा कि हम क्या कहना चाह रहे थे अभी थोड़ा बेट कीजिए अभी हम screening effect को ही अच्छे से समझेंगे ठीक है और यदि ये अच्छा हो गया तो समझेगा कि आप बहुत कुछ सिखने वाले हैं मतलब एक key जो होता है ना एक basic key chemistry का वो आप सिखने वाले हैं तो वो इसको थोड़ा सा ध्यान दीजेगा ठीक है तो यहाँ पर ये सिखमा हो गया अब जो है slatter's rule क्या है अब slatter's rule की हम बात करत हैं तो slatter's rule को कैसे देखते हैं क्या है देखे अब कह रहा है इसमें एक slatter's rule slatter's rule क्या गए रहे तो यहां पर जो है कि ns का मतलब क्या है n का मतलब क्या है n का मतलब uttermost cell ठीक है np का मतलब क्या है मतलब uttermost cell का s और uttermost cell का p तो यह साफ हो गया ठीक है uttermost जैसे माने जाए यह atom यह तो uttermost कौन हो जाए यह तो इसका s और इसका p ठीक है वही कह रहा है तो कह रहा है कि इस ये दोनों में जो electron होंगे उसके लिए screening effect का magnitude क्या है मतलब इस electron के लिए कि मतलब ये इसमें जो electron है ना उस electron के लिए कितना ये magnitude आ रहा है screening effect का ठीक है तो वही चीज बोला है तो यहाँ पर देखिए कि सबसे पहला तो इसमें for ns और vital electron ये समझ में आगे अब देखिए first है write the electronic configuration of the element in the following order and group them as मतलब सबसे पहले हम electronic configuration को लिखेंगे element का और बोला है कैसे अपने मन से नहीं हम जैसे बता रहे हैं वह ऐसे लिखना है ठीक है तो बहुत सारे बच्चे होते हैं सर हम ऐसे क्यों लिखें ठीक है तो इसके वारे में हम थोड़ा सब discuss करेंगे तो rules नियम नियम होता है ठीक है आपके कहने आणा कहने से कुछ नहीं होगा ठीक है यहाँ पर देखें कियो कहता है इसमें क्या है कुछ changing नहीं है खास changing नहीं बस एक क्या कि आया ना कि एक के जितने भी सारे सबसेल हैं उनके और वाइटर्स को एक जगह पे ला दिया है यह पहला यह फरस्ट सेल हो गया यह आपका सेकेंड सेल हो गया यह पूरा का पूरा थर्ड सेल हो गया थर्ड में तो क्या आप जानते ही है is veg सेल, P subscriber, D subscriber ठीक है आ psychological मानिए जाए यह सब क्लियर नहीं है किनी को तो आप मेरे प्रेविएस वीडियो पे जा सकते हैं मतलब उसमें आप देखेगा बेसिक कॉंसेप्स अफ कारवन होगा या फिर कॉन्फीगेशन तो वह वहां पर जा करकर देखेगा आप मिल जाएगा फोर एफ में फोर में कितना फोर सेल में चार सब सेल होते हैं एस पी डी और एफ तो यह चारों को एक साथ रखा है और यह फाइव में भी फोर होते हैं और सिक्स में भी फोर होते हैं लेकिन यहां तक लिया गया ठीक है अब यहां पर क्या है ना कि यह फोर और यह फाइव और यह क्या हो जाएगा सिक आग्स बाकि से imitate लेक्ट्र आमेंट तो इसके बारे में इतना नहीं देख पहथ है तो यहां पर कहा है कि कि सबसे पहला ये सिंगल है बागि ये पीयर में ये पेयर में और ये सिंगल है क्योंकि ये दोनों एक साथ आते हैं लेकिन यह 4S के बाद आता है इसलिए इसको अलग रखा गया ठीक है उसके बाद यह 4S 4P एक साथ आता है ठीक है 4S 4P और यह यह PR में क्या गया तो भाईया आप क्या की जेगा पहले सबसे पहले screening effect के magnitude को slatter's rule से find out करने के लिए पहले आपको element के configuration को इस terms में क्या हो करना पड़ेगा arrange करना पड़ेगा clear चलिए उसके बाद जो है हम लोग आगे आते हैं तो यह क्या हो जाएगा सेकेंड हुआ एक्सें एक्सें फोच अवव दी राइइथ ओव थीधा ओ ऊनुद मुरू अर एन्पी गरुप ए क्सें i password है और याणि इलेक्ट्रों यॉक्ट्रोंस है उसके एलेक्ट्रों में पर और राइथी वोन आपकी हम ब्याइव था ठीक है यह था बेलत भीले in shielding the ns or np electron and contributed nothing nothing to sigma यह sigma हो जाएगा कता है electrons to the right of the group are not effective कता है कि यह जो ns और np group का जो यह क्या है electrons है हा ना बचा हुआ जो electrons है group are not effective in shielding effect the ns और np electron and contribute nothing और ns और np electron क्या करता है shielding effect में contribute नहीं करता है कारण कहां देखिए कहता है मान लिए जाए यह क्या है आपका nucleus है और यहां पर मान लिए जाए इसमें electron है अब बताएए कि जो भी है मतलब हम एक example जो लिए थे कि celebrities है और यह सब लोग पहले आ चुके हैं और इसमें से कुछ दो चार पांच लोग क्या आए हैं लेट से आए तो बताएए यह पांचो आपस में लड़ेगा क्या नहीं लड़ेगा चुकि पांचो जान रहा है कि problem हम को आगे से है तो यहां पर जो किसी एक इलेक्ट्रॉन के लिए हम सिल्डिंग इफेक्ट देखते हैं तो जो सेस है ना इलेक्ट्रॉन जो इसमें जितना भी इलेक्ट्रॉन रहेगा उसका कोई परभाभी नहीं पड़ेगा इस पे कारण क्या है कि यह बहुत जादा है मतलब इन्वाल्व बहुत कम होता है और उतना क्या होगा मैग्निचूड बढ़ जाएगा यह सब पर उतना ज्यादा डिपेंडेवल नहीं होता है अब देखिएगा आगे उसके बाद यहां पर बोला जाए रहा है कि आल अदर्स एलेक्ट्रॉन इन दो एनेस और एनपी ग्रूप कंट्रिब्यूट टो दी एक्स् यहां पर मान लिया जाए कोई एलेक्ट्रॉन जैसे यह थ्री फाइव है ठीक है अब यह पूरा का पूरा निकलियस है और यह यहां पर और्टरमॉस्ट और्विट क्या कह रहा है कि आल अदर एलेक्ट्रॉन इन दो एनेस और एनपी ग्रूप कंट्रिब्यूट टो दी एक पांच इलेक्ट्रॉन है पांच इलेक्ट्रॉन और्टरमॉस्ट में तो हम एक इलेक्ट्रॉन के रिगार्डिंग हम लोग निकालते हैं तो इसमें बचा क्या एक इलेक्ट्रॉन को बाहर कर दो तो चार इलेक्ट्रॉन बचा अब चार इलेक्ट्रॉन जो है वह into 0.35 कर देगे यह इतना कंट्रिद्यूट करेगा ठिक है यानि एक इलेक्ट्रोण जब ़ो 0.35 करेगा औहुए जिए सिंगल बिश्टोण इस में रहा वैलेंस सेल में 0 पर तो यहां पर तो कंट्रिबूट करे गानी लेकिन एक इलेक्ट्रोण के अलाावे इलेक्ट्रॉन रहेगा और में तो वो करेगा थोड़ा वोद करेगा कंट्रिबूट 0.35 का और काता है टूदी अस्क्रीनिंग कॉंस्टेंट यानि स्क्रीनिंग कॉंस्टेंट के मतलब सिग्मा ठीक है एक्सेप्ट फार वान एस फार वीच दो वैलू इज क्या हो जाएगा 3-0 वान एस का वैलू जो होता है वो 3-0 होता है जैसे माल लिया जाए कुछ भी हो जैसे 1-2 कर दिये तो इसमें क्या है निकिलियस है और यहाँ पर क्या है दो इलेक्ट्रोन तो एक इलेक्ट्रोन पर हमना स्क्रिनिंग इफेक्ट देख रहा है और सेस एक इलेक्ट्रोन जो बचा उसके लिए क्या हो जाएगा 0.30 यह एक्सेप्शनल याद रखना है यह याद रखना है कि सिर्फ और सिर्फ वान एस के लिए 1s के लिए ठीक है जो use होगा वो क्या हो जाएगा कब जब except for 1s for which the value is 0.30 ठीक है कब जब हमको से उसी 1s 1 कहीं किसी electron के regarding हमें को क्या निकालना है effective nuclear screening effect को निकालना है ठीक है तब जाकर कि जो remaining electron बचेगा उसके लिए 30 example आएगा तो और भी clear हो जाएगा इस बात का ठीक है तो देखेगा उसके बाद हम लोग अब यहाँ पर आ रहे है all the electrons in the n-1 n-1 इसल क्या होता है बता रहे है इसल कंट्रिव्यूट 0.85 इच टूदी अस्क्रिनिंग कॉंस्टेंट मतलब क्या है इधर देखेगा मतलब इसका यह है कि मान लियाज है कि यहाँ पर जो है वो एक वो जो है यह यह आपका भैलेंस सेल तो भैलेंस सेल को n से रिप्रेजेंट करते हैं यह जो होता है n-1 होता है यह जो होता है n-2 होता है और यह जो होता है n-3 होते हैं तो क्या बोल रहा है n-1th cell मतलब इस cell की बात कर रहा है just valence cell के पहले वाले cell n-1 जितना भी valence cell होगा यदि 4 होगा तो n-1 3 होगा यदि 2 होगा तो n-1 1 होगा ठीक है तो कहता है कि valence cell के just पहले वाले cell में contribute जो जितना भी सारा electron होता है वो परतियेक electron 0.85 को contribute करता है मतलब यदि 10 electron है तो 0.85 हो जाएगा यदि 5 है तो 0.85 हो जाएगा multiply कर देंगे इससे ठीक है तो ये इतना contribute करता है तो क्या समझ लिए कि autormost cell का जो electron होगा जो एक electron को छोड़कर जो भी electron होगा वो 0.35 contribute करेगा परतियेक electron और उसके अंदर वाले करेगा 0.85 परतियेक electron contribute करेगा तो ये उसके बाद example में सारा कुछ clear हो जाएगा अभी point को समझ लिजी अब करता all the electrons in the n-2 cell अभी हम बताए कि just balance cell के पहले वाले cell को n-1 और just balance वाले cell को पहले cell के पहले वाले को n-2 तो उसमें जितना electron होगा वो कितना contribute करेगा वो contribute करेगा आपका 1 एक electron 1 अब जितना electron रहेगा एक 1 से क्या कर देंगा multiply कर देंगे ठीक है तो यहाँ तक clear उसके वाद हम लोग आते हैं अब एक्जामपल पे आएंगे ठीक है तो एक्जामपल कैसे होगा देखें अब कहरा है यहाँ पर यह तो n-s और n-p की बात कर रहे ठीक है और n यह d जो d है d और f इलेक्ट्रॉन जो होगा n नहीं nd नहीं n f भी नहीं यह अंदर वाले f की बात कर रहे है ठीक है तो इसको हम लोग समझेंगे पहला है कि राइट दो इलेक्ट्रॉनिक काण्फिगेशंस आफ द इलेमेंट इन द फॉलोइंग और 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 ग्रूप as them as ठीक है भाईया तो इसमें भी लिखना पड़ेगा कैसे लिखना पड़ेगा कि यह किस प्रकार्श होगा तो देख लिजेगा इस तरीके से लिखना पड़ेगा ठीक है यह अभी हम जस्ट थोड़ा दर पहले हम बताया थे कुछ दिर पहले हम इसको डिसकस किये थे उसक सब्सक्राइब में एलेक्ट्रों टू दी राइट ऑफ दो एन एस और एन पी ग्रूप और नॉट एफेक्टिव इंसलिंग ठीक है कह क्या रहा है कि मान लिया जाए यहां पर थोड़ा सा समझने वाले बात यह कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए एक वार देख लिजेगा य यहां पर यह क्या है निकुलियस और यह जो है आपका यह एन सेल है और यह एन माइनस वान है तो जायर सी बात है डी और एफ जो आएगा एन और एन माइनस टू में ही आएगा एन का तो डी आएगा नहीं अब इसमें क्या कह रहा है कि यदी मान लिया जाए इसका डी ले र तो पीछे वाला इसको disturb करेगा कभी, celebrities को देखने में पीछे वाला कभी disturb करेगा, नहीं करेगा, जो भी करेगा आगे वाला करेगा, यही कारण है कि यह वाला जो electron होता है, वो क्या करता है, are not effective in shielding effect, वो shielding effect में effective नहीं होता है, तो shielding effect में effective नहीं होता है, मतलब shielding effect में participate नहीं करता है ठीक है तो कब यह जब D की बात करेंगे यानि वैलेंस सेल D और F जो होगा वैलेंस सेल के अंदर वाले सेल में D और F होगा उसके इलेक्ट्रॉन की बात करेंगे तो उसमें जो electron है उसको relate करेंगे उसको include करेंगे और उसके अंदर वाले को include करेंगे ठीक है तो यह हो गया यही कह रहा है यह sigma उसके बाद यहां पर है क्या all other electrons in the ns और np group contribute to the extent of 0.35 each to the screening constant except one which is the same पीछे वाले slides में आपको बताया गया all the electrons in the group lying left to n minus n d और n f group contribute one to each other ठीक है अब मानलिया जाय इसमें क्या कह रहा है कि n nd किसको बोल रहा है nd का मतलब वो नहीं समझेगा जैसे मानलिया जाय यह हो गया अब यहां पर यह n है और n minus one है अब हम इसका d electron का हम a screening effect निकालना चाह रहा है तो electron किस में है n minus one में है न तो उस electron के लिए तो valence cell वही हो गया वही इसी लिए बोला है nd और n f ऐसा नहीं है कि यह valence cell का बता रहा है ठीक है तो जिस cell में हम लोग क्या रहे रहे हैं electron का screening effect निकालना चाह रहा है उसी को रिप्रेजेंट किया गया है n से ठीक है तो वही कह रहा है कि all the electrons in the group laying left यदि से बचता है तो group contribute each to क्या हो जाए तो दी screening effect और परतियक electron कितना क्या करें contribute करेगा यह करेगा one ठीक है clear उसके बाद उसके बाद जो है आगे next अब आप देख सकते हैं इसमें इस फिगर में क्या क्या है आप वो समझ में आ जाएगा फड़ा बहुत अब देखिएगा इसमें क्या है कि यह जो सेल है ना यह निकुलियस और यह सेल के वहले एक सेल है और जब सिंगल सेल रहेगा तो हम पहले भी बता चुके है 0.30 ठीक है स्लैटर्स कॉंस्टेंट की बात यह दिकरते हैं और जब दो सेल होगा तो वहलेंस सेल जो होगा एन होगा और यह क्या हो जाएगा एन माइनस वन होगा तो एन माइनस बन में 0.8 टोटल इलेक्ट्रॉन ए परतियक लेक्ट्रॉन करेगा और यह 0.35 अब यहां पर जो है अब वह एक तीन हैं यहां पर n होजाएगा n माइनस वन हो जाएगा और n माइनस क्या होजाएगा 2 हो जाएगा तो यहाँ पर देखिए यह N-2 में कितना 1 आये इसके पहले और यह 0.85 अब इस प्रकार से यह क्या है दिया हुआ ठीक है अब यह देखिएगा यदि माले जाए इसका इलेक्ट्रॉन रहा तो 0.35 करेगा यह तो वैलेंस से हो जाएगा न यदि माले जाए इस M मेजो इलेक्ट है उसका हमा स्क्रीनिंग इफेक्ट निकालेंगे तो इसके लिए इस इलेक्ट्रॉन के लिए इस सेल क्या हो जाएगा एन हो जाएगा और यह जो देखिए माइनस में तो माइनस में तो पार्ट कंट्रिब्यूट करता नहीं उसके बाद यह क्या है इस और में रहेगा ठीक हमका configuration लिखते हैं चाहे जो भी आ जाए उसका cell नमबर आ जाए यह 1, 2, 3, 4 आ जाएगा ठीक है अब इसमें क्या है कि यह N आ रहा है N-1 आ रहा है N-2 आ रहा है N-3 आ रहा है तो आपको करना क्या है न कि यदि हैलन सेल के electron के लिए हम लोग effective nuclear charge लगा रहा है तो उस electron का तो यह हो जाएगा तो उसमें यदि एक electron है तब तो सही है यदि एक से ज्यादा है तो एक को छोड़कर कि जितना electron होगा उसको हम लोग क्या कर लेंगे इससे multiply कर देंगे उसके अंदर वाले में जितना electron होगा उसको 0.85 से multiply कर देंगे उसके अंदर वाले में जितना भी सेल होगा चाहा है दो हो जाए तीन हो जाए जैसे मान लिया जाए यहाँ पर 4 है यहाँ पर क्या है मान लिया जाए इनकी लि बचेगा वान वान पॉइंट जीरो हो जाएगा ठीक है तो टोटल में एक से क्या कर देंगे मल्टिप्लाइब कर देंगे क्लियर तो यहां तक समझ में आया होगा उसके बाद आगी बढ़ते हैं तो screening effect को अब जो है examples देख लेते है examples भी आपको दिया गया है तोव देखते हैं examples को ठीक है overall मैंने तीयोरी तो देख लिया होगर ने देखा कैसे क्या हो रहा था नहीं हो रहा था अब पैस्छाम्बल की बात करते हैं ठीक है तो यह example जो है वह प्लगी तो ग्रूपätta पिरिड मतलब पिरिडिक्टेवल का ग्रूप ग्रूप क्या होता है पिरिडिक्टेवल में आप लोग जानते होंगे कि जो भर्टिकल रो होता है खड़ा लाइन जो होता है उसको ग्रूप बोलते हैं जो पड़ा हुआ रहता है उसको क्या बोलते है पिरिड बोलते है ठीक है अब हम लोग देखते हैं examples को ठीक है तो example पूरा overall theory हम लोग देख चुके हैं ठीक है उसको समझ भी लिए होंगे ठीक है उसके बाद हम लोग example देख लेते हैं तो उससे ज्यादा clarify हो जाएगा हमारा theory जो होगा वो क्या हो जाएगा concept जो होगा वो verify हो जाएगा repeat हो जाएगा ठीक है तो कहने का मतलब मेरे यह है कि यहाँ पर example जो है आपको बताया जाए रहा है तो यह example अब हम लोग देखते हैं examples को ठीक है कि example में आखिर किस प्रकार से वो हम कल्कुलेटिव कर पाते हैं तो examples का जो पहला होगा वो क्या है according to group of periodic table according to group of periodic table का मतलब है periodic table में क्या होता है elements होता है वो arranged होता है दो type से एक होता है horizontally left to right जो मतलब अर्थ सर्फेस के parallel हो उसको horizontal बोलते हैं एक vertical होता है जो perpendicular earth surface का वो क्या होता है perpendicular ठीक है तो उसको हम group बोलते हैं तो यहां पर बोला है कि group of periodic यानि vertical line को बोला जा रहा है ठीक है तो vertical line को बोला जा रहा है इसके according देखेंगे हम लोग तो यह हमारा examples है अब इस examples को हम लोग समझेंगे बारी बारी से ठीक है तो सबसे पहला जो है मेरा कौन सा group लिया गया है यह group number क्या है यह group number दिया गया है वह आपका है कहां पर यह second यह ठीक है उसके बाद यह group second है और group second का यह period number second है और यह third period में यह four period में यह five period में यह six period में ठीक है इसको बोलते है pd मतलब period अब इसका configuration निकालते हैं तो यहाँ n बरावर आप लोग देख रहे होंगे यहाँ n बरावर है two यहाँ n बरावर आ रहा है three यहाँ n बरावर four यहाँ n बरावर five और यहाँ n बरावर six ठीक है अब यहाँ पर देखेंगे कि n में जो electron है सब में क्या है single है ठीक है तो इसके लिए हम लोग screening constant को देखेंगे screening constant के magnitude को find out करेंगे तो यह single electron है तो इसमें से एक minus करेंगे zero minus one zero इसमें minus one बरावर zero minus one बरावर zero minus one क्यों कर रहे हैं क्योंकि उस electron को हम लोग हटा दे रहा है जिसके रेफरेंस में हम भो क्याल जिसके लिए हम स्क्रिनिंग कॉंस्टेंट को find out करने वाले हैं तो यह 0 हो गया सिर्फ और सिर्फ बचा 2 तो n माइनस यह n का है और यह n माइनस 1 का है तो यह क्या हो जाएगा 2 n माइनस 1 में 0.85 जैसा कि हम previous slides में देख चुके है ठीक है तो वह हो जाएगा अब यह है n और यह n माइनस 1 और यह n माइनस 2 तो n माइनस 1 के लिए यह आ रहा है हाना और n माइनस 2 के लिए यह आ रहा है 1 ठीक है तो हम पहले भी बता चुके थे कि n माइनस 1 में 0.8 से मल्टिप्लाई होगा सारे electron में और उसके बाद उसके अंदर जो बचेगा वह सारा में 1 से मल्टिप्लाई होगा इसमें भी n है और यह क्या है n-1 है n-2 है और n-3 है तो यहाँ पर यह क्या हो जाएगा इसमें तो 0 है अब यह क्या है यह 8 एट इंटू यह जो एट है एट इंटू 0.8 और 10 टोटल यह 8 और टू 10 ठीक है तो यह हो गया मैगनिचुड उसका ठीक है आर भी का भी हो आई है ठीक है यहाँ पर n-1 n-2 n-3 और n-4 यहाँ पर देखेगा इन-1 0.8 यह 8 है न तो 8 हो जाएगा यह 8 इसके लिए है ठीक है तो यह 8 और बाकी बचे जो 28 देखेगा यह 28 आगया ठीक है तो इस तरीके से इतना आया उसके बाद इस सेम उसी में तो कहा क्या रहा है कि इसका जो यह आया इस परकार से कल्कुलेट करके आया ठीक है तो बैलेंस सेल में यदि बैलेंस सेल का इलेक्ट्रोन हम क्या करा है उ बाकि जो remaining बचे मतलब यदि बच जाता है तो उसमें 0.35 से भी multiply करना पड़ता है यदि नहीं है तो n-1 से हम लोग consider करते हुए चलेगे ठीक है तो यह according to group है तो देख रहा है according to group में क्या हो रहा है successive यह increase कर रहा है और वो भी एक large difference से क्या हो रहा है increase कर रहा है top to bottom जाने पर predictable में in a group screening constant जो है वो क्या हो रहा है वो increase कर रहा है इसको आप माइंड में रखेगा ठीक है आप तो यहाँ पर जो है अब इसके वाद हम लोग आते है next example example number second type example ठीक है according to period of predictable period हम पहले भी बता चुके है period क्या होता है तो left to right जब हम लोग जाते हैं horizontally ठीक है तो यह horizontally आप लोग देखते होंगे हलांकि यह vertically हम arrange कर चुके हैं लेकिन यह देखिएगा कि यहां पर यह period क्या है इसका जो periodic है यह जो है आपका group अब left to right जाएगे तो यह period कहलाएगा लेकिन group number क्या दबढ़ता है ना तो यह second group का यह और यह third group का यह four group का यह five group का यह six group का seven group का eight group का यह आपका क्या हो जाएगा ग्रूप आजाएगा ठीक है तो यह second period का total element है देखिएगा प्रेडिक्टेवल में second period में तो यह पूरा का पूरा आपको मिल जाएगा अब इसमें differences क्याना कि इसमें n का जो value है वो क्या है constant होगा वो group की तरह increase इस नहीं करेगा और इसी लिए इसका effect जो देखिएगा वो किस परकार से आपको देखने को मिलेगा ठीक है तो यहाँ पर जो है वो order cell में दो electron है तो हम तो screening constant किसी एक electron के लिए ही निकाल निकाल पाएंगे तो इसमें से जो एक electron को माइनस कर दें तो यह एक बचा इसमें एक करेंगे तो दो इसमें one करेंगे तो three इसमें one करेंगे तो four इसमें one करेंगे तो five और इसमें one करेंगे तो six इसमें one करेंगे तो क्या हो जाएगा seven ठीक है इस तरीके से तो n cell में यह जो हमारा जो है वह क्या है यहां पर यह हमारा सेल ठीक है ठीक यह हमारा n सेल है और यह n भी यह एड और n-1 यह n डि यह n-1 यह n और n-1 यह n-1 यह n-1 है n-1 है एन है और एन माइनस वन है और एन है और एन माइनस वन है ठीक है यह क्या हम बोल रहा है एन और एन बन क्या बोल रहा है यह निकलियस है मान लिया जाए यह सेल है तो यह मान लिया जाए एन सेल लेते हैं तो यह एन माइनस बन लेंगे यह एन माइनस टून लेंगे एक घटात कि यह जो बैलेंसल में वह कितना झाला झाला रहा है one one into three three 0.35 और एन मायस बन में two to this यह आ गया उसके बद एवन में two तो two into इतना और यह n-1 में two सब क्या है सेम रहेगा तो n- 1 में सब के लिए क्या आ रहा है सहेआ रहा ना बाकी in में numbers of electron increase कर रहा है उसके accordingly क्या हो रहा है यह आपका magnitude जो है वो increase कर रहा है लेकिन magnitude increase करने का जो differences वो क्या है बहुत कम है ना मतलब वो बहुत ज़्यादा largely way में largely ratio से यह increase नहीं कर पा रहा है मतलब यह एक उसको बोल सकते हैं असमोत ही यह कम differences से यह क्या हो रहा है increase कर रहा है ठीक है तो इससे हम लोग क्या समझें कि in overall कि periodic table में हम या तो accordingly periods हम लोग चले left to right हना या फिर accordingly हम लोग group चले top to bottom ठीक है दोनों condition में effective sorry screening effect का जो magnitude है वो increase करेगा लेकिन difference इतना ही है कि group के according चलेंगे तो differences होगा वो measure होगा बड़ा होगा बड़ा difference से वो क्या करेगा increase करेगा और according to period चलेंगे तो वो क्या होगा large मतलब less differences से वो क्या होगा increase करेंगे लेकिन increase दोनों तरफ से चलने में होगा ठीक है तो यह हो गया example उसके बाद कुछ और a specific example हम लोग देखते हैं तो specific example में कौन से example थोड़ा सा इससे हट करकर ले लेते हैं यह तो according to group और period हो गया अब उसके recording आप लोग देख लिजएगा अब इसमें जो है एक हम जिंक को लेते हैं अब इससे हम लोग समझने का परियास करेंगे क्या होगा यह जिंक वाला हाना तो जिंक वाला matter क्या है तो वो देखेगा सबसे पहला इसमें जो है यह जिंक का configuration ले लिए और jink का configuration को हम लोग क्या करिए जैसे concept कहता है वैसे हम लोग arrange कर दिये ठीक है तो jink में जो है वो configuration यह होता है अब हम यहाँ पर जो लिखा हुआ है न 4s electron के लिए तो jink में 4s में भी electron है 3d में भी है तो हम 4s वाला electron के लिए screening constant निकालना चाहरा है तो इसमें 2 electron है तो 2 electron है तो किसी 1 के लिए निकालेंगे तो इसमें से 1 electron को minus कर दे तो 1 आ जाएगा तो यह 1 into 3 0.35 आगया उसके बाद यह n minus 1 है और यह n है और यह n minus क्या हो जाएगा 2 होगा n minus 3 होगा तो इसके बाद जो भी आता है न यह n minus 1 के पहले जो भी आता है उसमें 1 से multiply करेंगे तो 1 हो गया और यह 18 है तो 18 तो इस तरीके से इसका जो magnitude है रहा ना वो किसका? सिग्मा का मतलब अस्क्रिन कॉंस्टेंट का तो वो इतना आ रहा है अब उसके बाद D, 3D electron, 3D electron कहने का मतलब क्या है? कि मान लियाजा यह आपका nucleus है और यह जो है अब इसमें 4S है तो D कहा रहेगा? 3 में रहेगा 3D, N-1 रियल में इसका जो यह है N-1 से लेगा लेकिन हम इस electron को जब निकालेंगे तो इसमें कितना electron है? इसमें कितना electron है? 10 अब 10 में किसी एक ही electron के लिए screening constant निकलेगा तो 10 में से 1 जाएगा तो क्या हो जाएगा? 9 तो 9 के लिए यह क्या हो गया? यह 9 electron के लिए क्या हो गया? यह virtual क्या हो गया? एक outer cell हो गया N तो यहाँ पर 0.3 से multiply हुआ बाकी जो बचा वो क्या हो जाएगा? 1 से multiply अब उससे क्या हो जाएगा? यह आपका magnitude निकला कितना? यह 21.15 लेकिन अब यहाँ पर देखेंगे क्या? कि दिखाई पड़ रहा है कि same क्या element है? ठीक है? निकिलियस भी दोनों में same है, ठीक है? लेकिन हम जैसे ही cell को change किये electron के cell को और अलग-अलग cell के electron के लिए screening constant देखें तो मेरा screening constant में क्या जाएगा? differ हो जाएगा कारण क्या है न? कि हम यह अंदर वाले cell को ले रहा है तो यह electron किस से disturb होगा? यह सब से disturb होगा? इससे कोई disturb नहीं होगा कारण कि हम बता रहते कि मान लिए रहा कोई celebrities है और इसके आगे कुछ आदमी खड़ा है तो यह वाला यह वाला आदमी को disturb होगा यह सब से लेकिन इस वाले आदमी को disturbance सिर्फ इससे होगा इससे नहीं होगा इसलिए हम इस को हम consider नहीं कर पाते हैं ठीक है? इसलिए इसका कोई involvement यहाँ पर नहीं है और इस परकार से हम लोग screening constant के overall concept को हम लोग समझ पाते हैं तो I hope यह helpful रहा होगा यह example उसके बाद जो है देखते हैं क्या लिखता है electron in differ orbitals are differently affected by the same nuclear charge depending upon the their proximity to the nucleus ठीक है? कहने का मतलब यह है कि यहाँ पर एक atoms में different different cell में electron जो रहेगा उसके लिए screening effect अलग-अलग रहेगा जैसा कि example के थुरू भी दिखाया गया ठीक है? कि अलग-अलग हो गया और different different orbitals में भी रहेगा different different cell में रहेगा तो उसका जो हमेशा क्या होगा screening effect या screening constant वह क्या हो जाएगा हमेशा differ होगा ठीक है तो यह कहा जा रहा है इसके दोर है अब इसमें क्या गह रहा है कि सबसे पहला यह जो है the magnitude of a screening constant in the case of s and p block element in increased period as well as group ठीक है तो top to bottom जाने पे भी क्या होता है s s और p block में क्या होता है screening constant बढ़ता है p block और left to right जाने में भी according to period जाने में भी बढ़ता है according to group जाने में भी क्या होता है बढ़ता है ठीक है तो यह overall क्या है screening constant का आज देख लिए periodicity का first topic जो था screening constant इसके बाद का जो topic है effective nuclear charge लेकिन बने रहेगा हमारे इस channel के साथ because यह जो screening effect है वो कहीं न कहीं बहुत ज़्यदा vital role play करेगा effective nuclear charge को समझने में ठीक है तो I hope यह अच्छे से समझ में आया होगा और इसको practice आप कर सकते हैं अपने धंग से मतलब घर में element को ले करके उसका configuration निकाल करके उसका screening constant अलग-अलग electron पे निकाल सकते हैं और उसको observation कर सकते हैं ठीक है तो वो आपका practice perfect हो जाएगा और जितना अच्छे से यह cover up आप कर पाईएगा आगी का जो periodicity का जो topic है उतना ही आपका अच्छा होगा ठीक है तो मिलते हैं एक नए वीडियो नए topic के साथ effective nuclear charge तब तक के लिए धन्यवाद thank you